हेलो दोस्तों, पॉलिटेक्निक कैप्सूल के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। बहुत सारे छात्रों के रिक्वेस्ट पे हम पावर प्लांट शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें से कि हम पहला चैप्टर NEUCLEAR POWER PLANT पढ़ेंगे। NEUCLEAR POWER PLANT पढ़ने का एक रीज़न ये भी है कि ज़्यादातर डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक कॉलेजों में आधा सिलेबस ख़त्म हो चुका है, तो हम NEUCLEAR POWER PLANT से शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम लोग पहले NEUCLEAR POWER PLANT के सिलेबस पर डिटेल में चर्चा करेंगे, उसके बाद हम टॉपिक वाइज वन वन करके सभी टॉपिक को पढ़ेंगे। तो आज हम सिलेबस पे चर्चा कर रहे हैं। NEUCLEAR POWER PLANT में पहले हमको पढ़ना है element of NEUCLEAR POWER PLANT। NEUCLEAR POWER PLANT में कितने एलिमेंट होते हैं और NEUCLEAR POWER PLANT कितने भिन्न भिन्न पार्टों से मिलके बना होता है। दूसरा होता है NEUCLEAR रिएक्टर। NEUCLEAR रिएक्टर के बारे में हम पढ़ेंगे, उसके बाद फ्यूल के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद मॉडरेटर के बारे में पढ़ेंगे, फिर कूलेंट के बारे में पढ़ेंगे, पढ़ेंगे, फिर कंट्रोल के बारे में पढ़ेंगे, फिर क्लासिफिकेशन ऑफ पावर स्टेशंस के बारे में पढ़ेंगे, cost of NEUCLEAR POWER PLANT के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं element of NEUCLEAR POWER PLANT। Element of NEUCLEAR POWER PLANT में सबसे पहले हम ये जानेंगे कि नाभिकीय शक्ति संयंत्र में किस प्रकार से ऊर्जा उत्पन्न होती है। नाभिकीय शक्ति संयंत्र में विद्युत शक्ति उपजाने के लिए आवश्यक ऊष्मीय ऊर्जा परमाणुओं के न्यूक्लीय रूपांतरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है। नाभिकीय शक्ति प्राप्त करने वाले प्रमुख ईंधन यूरेनियम तथा थोरियम हैं। नाभिकीय शक्ति संयंत्र में विद्युत शक्ति उपजाने के लिए परमाणुओं के न्यूक्लीय रूपांतरण की आवश्यकता होती है। इसको हम लोग आगे टॉपिक में एकदम डिटेल में जानेंगे कि किस प्रकार जो है न्यूक्लियर का विखंडन होता है और विखंडन होने से किस प्रकार से हमको ऊर्जा या ऊष्मा प्राप्त होती है, और इस ऊष्मा या ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हम लोग किस पदार्थ या किस, उम, मटेरियल का उपयोग करते हैं उसको भी हम लोग जानेंगे पूरे डिटेल में। तो आज हम लोग चर्चा करते हैं element of NEUCLEAR POWER PLANT पे।
Element of nuclear power plant मतलब कि NEUCLEAR POWER PLANT के भिन्न भिन्न भागों को समझने के लिए सबसे पहले हमको उसका ब्लॉक डायग्राम समझना पड़ेगा कि पूरे NUCLEAR POWER PLANT में कौन-कौन से उसके उपकरण से मिलके बने होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, यहाँ पर आप लोगों को डिटेल में और फिगर को बहुत ही अच्छे से समझने की आवश्यकता है। अगर आप लोग फिगर समझ लिए तो NUCLEAR POWER PLANT आप लोगों के लिए एकदम से आसान हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम लोग समझने जा रहे हैं NUCLEAR POWER PLANT का ब्लॉक डायग्राम। देखिए, NUCLEAR POWER PLANT में सबसे पहले हम लोग एटॉमिक रिएक्टर के बारे में बात करते हैं। एटॉमिक रिएक्टर, एटॉमिक रिएक्टर एक उपयंत्र होता है, एक ऐसा यंत्र होता है जिसमें हम नाभिकीय ईंधन का उपयोग करके, नाभिकीय ईंधन का उपयोग करके ऊष्मा का उत्पादन करते हैं, ऊष्मा का उत्पादन करते हैं। इसको भी हम लोग डिटेल में समझेंगे। मात्र यहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है कि किस प्रकार नाभिकीय शक्ति संयंत्र कार्य करता है। तो सबसे पहले नाभिकीय रिएक्टर क्या करता है, ऊष्मा का उत्पादन करता है। उस ऊष्मा का उत्पादन, उस ऊष्मा का उपयोग हम लोग, उस ऊष्मा का उपयोग हम लोग पानी को गर्म करने के लिए उपयोग करेंगे। वो देखिए, जब ऊष्मा का उत्पादन होता है तो यहाँ से जो फ्लू गैसेज हैं, फ्लू गैसेज हैं, उनको, उनको क्या किया जाता है, उनको हीट एक्सचेंजर में भेजा जाता है पाइप के माध्यम से। हीट एक्सचेंजर में भेजा जाता है पाइप के माध्यम से। जैसे जैसे ये हीट एक्सचेंजर से पाइप के माध्यम से इसमें भेजा जाता है और ये हीट एक्सचेंजर में होकर फिर से कहाँ चले जाते हैं, एटॉमिक रिएक्टर में। इसको हम लोग कायदे से एक एक पॉइंट करके समझेंगे। अब देखिए, ये तो यहाँ से ऊष्मा का उत्पादन हो रहा है, यहाँ से ऊष्मा का उत्पादन हो रहा है और ये क्या हो रहा है, हीट एक्सचेंजर में आने के बाद पाइप के माध्यम से, पंप के माध्यम से फिर कहाँ चला जा रहा है, एटॉमिक रिएक्टर में। इस पाइपों में, इस पाइप में पानी प्रवाहित होता रहता है, पानी प्रवाहित होता रहता है जो कि गर्म होता है, ठीक है। और ये पानी प्रवाहित होता रह, होता रहता है और ये एटॉमिक रिएक्टर से पानी ऊष्मा प्राप्त करती है तो वो किसमें बदल जाती है, भाप में बदलने लगती है, भाप में बदलने लगती है। उसके बाद इस, उम, भाप का प्रयोग हम लोग स्टीम वाल्व को ओपन करने के बाद इसको हम फिर लो-, हम लोग कहाँ पर ले जाते हैं, इसको हम लोग टरबाइन में ले जाते हैं। टरबाइन में क्या होता है, इस भाप का जो, अ, इस भाप का इस भाप में एक ऊर्जा होती है। वह ऊर्जा किस प्रकार की होती है? उच्च दाब की ऊर्जा होती है और उच्च दाब और उच्च वेग की यहाँ पे ऊर्जा होती है। उच्च दाब और निम्न वेग की ऊर्जा यहाँ पे होती है, जो टरबाइन को घुमाने का कार्य करता है, जो टरबाइन को घुमाने का कार्य करता है। इस प्रकार हमसे हम कह सकते हैं कि जो वाष्प की ऊर्जा है वह यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। उसके बाद ये टरबाइन कपल्ड होता है, जुड़ा होता है एक अल्टरनेटर से, एक अल्टरनेटर से ये जुड़ा होता है। और अल्टरनेटर क्या करता है? अपना कार्य करता है, मतलब कि वो रोटेट होता है। रोटेट होने के बाद वहाँ से एक इलेक्ट्रिसिटी हमको मिलती है और वह इलेक्ट्रिसिटी कहाँ पे प्राप्त होती है? हमको ट्रांसफार्मर में मिल जाती है। Transformer step down transfer step up transformer होता है, जो कि क्या करता है कि जो अल्टरनेटर 11 केवी का 11 केवी का वोल्टेज जनरेट करता है, उसको स्टेप अप करके 132 या 400 केवी में कन्वर्ट कर देता है। 142 या 400 केवी में कन्वर्ट कर देता है। फिर ये कहाँ पे जाता है? फिर ये जाता है आइसोलेटर पे। आइसोलेटर के बाद ओसीबी ऑयल सर्किट ब्रेकर के माध्यम से ये होते हुए कहाँ पे चला जाता है? हमारे बस बार में चला जाता है। बस बार में जाने के बाद फिर इसको हम लोग ट्रांसमिट करते हैं या डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, विभिन्न भिन्न भिन्न पावर स्टेशन में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब देखिए, अब ये तो हो गया कि बिजली का उत्पादन हो गया। अब आगे क्या होता है? अब देखिए, जो ये टरबाइन है हमारा, जो टरबाइन है, टरबाइन में भाप प्राप्त हो रहा है, यहाँ से भाप आ रहा है और टरबाइन को रोटेट करवा रहा है। लेकिन होता क्या है कि पूरा पूरा भाप का उपयोग हो जाता है, उसके बाद भाप की जो मात्रा बचती है उसको हम लोग एग्जॉस्ट स्टीम जहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ से इसको हम लोग कंडेंसर में भेजते हैं। फिर से इसको जो भाप है फिर से इसको हम लोग द्रवित अवस्था में कर लेते हैं कंडेंसर के माध्यम से। कंडेंसर के माध्यम से भाप को हम किसमें कर लेते हैं? द्रवित अवस्था में कर लेते हैं। उसके बाद ये कंडेंसर इस पानी को पंप के माध्यम से फीड करता है। अब देखिए, कंडेंसर में एक चीज़ और होती है, कंडेंसर में पंप के माध्यम से, पंप के माध्यम से जो नदी या जहाँ से हम लोग पानी को ले रहे हैं वहाँ से ये जाता है कहाँ पे? कूलिंग टावर से होते हुए, ये देखिए कंडेंसर से कंडेंसर से ये जो भाप है द्रवित अवस्था में होकर फिर ये कूलिंग टावर में आता है। कूलिंग टावर में आने के बाद ये भाप जो है ठंडा होता है। ठंडा होने के बाद ये पंप के माध्यम से, अगर ये पानी कम होता है, ये जो भाप है जो पानी में कन्वर्ट हो गया है, अगर वो पानी कम होता है तो रिवर के माध्यम से भी पानी लिया जाता है और उस पानी को लेने के बाद कंडेंसर के माध्यम से फीड वाटर पंप की सहायता से फिर कहाँ पे भेजा जाता है, फिर भेजा जाता है हीट एक्सचेंजर में। हीट एक्सचेंजर में भेजा जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी भाप में परिवर्तित हो जाए। उसके बाद हीट एक्सचेंजर में भेजने के बाद इसमें क्या होता है कि फिर से इसको हम हीट एक्सचेंजर में भेजने के बाद फिर से इसको हम कहाँ पे भेजते हैं, फिर से इसको हम भेजते हैं रिएक्टर में। फिर से हम इसको कहाँ भेजते हैं, एटॉमिक रिएक्टर में। और एटॉमिक रिएक्टर में भेजने के लिए हम लोग पंप का इस्तेमाल करते हैं। पंप के बाद फिल्टर का इस्तेमाल करते हैं। अगर पानी में कुछ अपद्रव्य है तो उसको हटाने के लिए हम लोग फिल्टर का उपयोग करते हैं। उपयोग करने के बाद फिर से हम लोग एटॉमिक रिएक्टर में इसको भेज देते हैं। एटॉमिक रिएक्टर में भेजने के बाद यहाँ पर फिर से वो पानी जो ठंडा हो गई थी उसको हम लोग उष्मा देते हैं और उष्मा देने के बाद फिर से ये साइकिल में अपना बना रहता है। फिर से ये साइकिल बना लेता है कि जो पानी यहाँ पर आ रहा है वो एटॉमिक रिएक्टर में गर्म होता है। एटॉमिक रिएक्टर में गर्म होने के बाद फिर से हीट एक्सचेंजर में जाता है। हीट एक्सचेंजर में वो क्या करता है, पाइप का पाइप का जो उष्मा है वो पानी को अंतरित होती है, एक्सचेंज होती है, एक प्रकार का एक्सचेंजर इसको हम इसीलिए बोलते हैं कि यहाँ पे जो भाप है, जो ही, जो एटॉमिक रिएक्टर से निकलने वाली उष्मा है वो किसको चेंज हो जाती है, वो पानी को मिलने लगती है, वो पानी को मिलने लगती है, जिससे पानी क्या होता है, भाप में परिवर्तित हो जाता है। और भाप में परिवर्तित होने के बाद ये फिर से कहाँ पे जाता है, ये फिर से जाता है टरबाइन में, और टरबाइन फिर से अपना कार्य शुरू कर देता है। इस प्रकार एक साइकिल बन जाता है। कैसे? एटॉमिक रिएक्टर से पानी गर्म हुआ, वो भाप में परिवर्तित हुआ, भाप में परिवर्तित होने के बाद हीट हीट एक्सचेंजर में आया। हीट एक्सचेंजर से क्या हुआ कि जो पानी का भाप, जो भाप का उष्मा है वो पानी को मिला, पानी को मिलने के बाद फिर से वो भाप बन गया, भाप बनने के बाद फिर ये कहाँ गया, ये टरबाइन में गया, टरबाइन में गया, टरबाइन को रोटेट किया, टरबाइन को रोटेट करने के बाद जनरेटर रोटेट हुआ, जनरेटर रोटेट होने के बाद ये सप्लाई दिया। और जो यहाँ पे भाप बन जा, बच जाता है वो कहाँ पे आता है, कंडेंसर में आता है। कंडेंसर में आने के बाद भाप क्या होता है, कंडेंस हो जाता है, बूंद बूंद के रूप में बदल जाता है। और उस बूंद बूंद बदले हुए पानी को कहाँ ले जाते हैं हम लोग, कहाँ ले जाते हैं हम लोग, वाटर पंप में इसमें कूलिंग टावर में ले जाते हैं। कूलिंग टावर में ले जाने के बाद फिर से अगर पानी कम हो गई है तो यहाँ से रिवर से हम लोग पानी लेते हैं। पानी लेने के बाद फिर कंडेंसर में जाता है। कंडेंसर में जाने के बाद फिर क्या हो जाता है, फीड वाटर पंप की सहायता से फीड हो जाता है किसमें, हीट एक्सचेंजर में फीड हो जाता है। हीट एक्सचेंजर में फीड हो जाता है। तो ये ऐसे ही साइकिल बना रहता है, ऐसा ही साइकिल बना रहता है। अब हम लोग इसका जो पहला टॉपिक है वो है element of nuclear power plant. तो आप लोग इसमें आप पूरे फिगर में ही आप लोग देख रहे हैं कि एटॉमिक रिएक्टर है, हीट एक्सचेंजर है, कंडेंसर है, जनरेटर है, टरबाइन है। यही NEUCLEAR POWER PLANT के मेन पार्ट हैं, यही NUCLEAR POWER PLANT के मेन पार्ट हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं NUCLEAR रिएक्टर हो गया जिसमें कि ऊष्मा का उत्पादन होता है, स्टीम टरबाइन हो गया जो कि स्टीम का उपयोग करके स्टीम की एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में परिवर्तित करने को हम लोग स्टीम टरबाइन कहते हैं। ये क्या होता है कि भाप की ऊर्जा को एक यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला यंत्र होता है। उसके बाद हीट एक्सचेंजर का प्रयोग करते हैं। हीट, हीट एक्सचेंजर क्या करता है, ये, ये एटॉमिक रिएक्टर से प्राप्त ऊष्मा को पानी, पानी को देता है। जो ऊष्मा वहाँ पे बनी होती है उसको क्या करता है, वो एक्सचेंज करता है वाटर को, एक्सचेंज करता है पानी को, ठीक है। तो यहाँ पे हीट एक्सचेंजर हो गया। उसके बाद इलेक्ट्रिक जनरेटर हो गया। इलेक्ट्रिक जनरेटर मतलब अल्टरनेटर। अल्टरनेटर क्या करता है, ये टरबाइन से कनेक्ट होता है। टरबाइन से कनेक्ट होने के कारण ये क्या करता है कि टर-, टरबाइन जब घूमता है तो हमारा जनरेटर भी या अल्टरनेटर भी घूमता है। घूमने से क्या होता है, रोटेट होने से क्या होता है कि अल्टरनेट, अल्टरनेटर के द्वारा थ्री फेज की सप्लाई हमको बस बार में मिल जाती है। उसके बाद कंडेंसर। कंडेंसर में क्या होता है, कंडेंसर में जो टरबाइन से बची हुई भाप है, मतलब जो टरबाइन से निकली हुई भाप है, टरबाइन भाप का उपयोग करने के बाद ऐसा तो नहीं होता है उस भाप का हम वातावरण में फेंक देते हैं, नहीं होता है। टरबाइन से निकली हुई भाप को फिर हम कंडेंस करते हैं किसमें, कंडेंसर में। कंडेंस करते हैं किसमें, कंडेंसर में। वो कंडेंस होने के बाद फिर वाटर पंप कूलिंग टावर के से होते हुए कहाँ पे जाता है, फीड वाटर पंप की सहायता से हीट एक्सचेंजर में चला जाता है, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग बस इतना ही पढ़ेंगे। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करिए। और हम आपसे अनुरोध करते हैं कि अगर ये जिस भी पर्सन के पास आपने भेजा है उसको रिक्वेस्ट करिए कि चैनल को सब्सक्राइब करे, जिससे कि ये जो पॉलिटेक्निक कैप्सूल की फैमिली है वो धीरे-धीरे बढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मटेरियल पहुँचे। Thank you.